बेलारूस यूरोप और अमेरिका पर एटमी खत्रे का एपी सेंटर बन चुका है बेलारूस में न्यूकलियर तैनाती के बाद पोलेंड को सीधे हमले का डर है पॉलेंड ने कहा है कि बेलारूस में न्यूकलियर हत्यार तैनाती के बाद पूरे योरोप पर विनाश की तलवार लटक रही है और इस खत्रे से निपटने के लिए पॉलेंड अमेरिका से न्यूकलियर हत्यारों की डिमांड कर रहा है क्योंकि बेलारूस में इस वक्त बड़ा खतरनाग घटना करम चल रहा है वैगनेर फोर्स के ठिकाने और नुकलियर वेपन के बेस तैयार हो रहे है खास बात ये है कि नुकलियर बेस और वैगनेर फोर्स के कैम्प के बीच दूरी बहुत कम है जिससे ये अंदेशा जताया जा रहा है कि वैगनेर के भागी सैनिक कभी भी नुकलियर बेस पर कबजा कर सकते हैं युद्धा अगर सीधे एक देश से हो तो सामना प्रोफेशनल सेना से होता है लेकिन प्रॉक्सी वाल यानि जद्म युद्ध में कब क्या हो जाए ये कोई नहीं जानता रूस युक्रेन का युद्ध अब उसी दिशा में मुड़ चुका है और इसी के साथ जड़ा है दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे विद्धवन सा खत्रा यानि एटम पार क्योंकि बेलारूस की जमीन पर वैगनर चीफ के हाथ एटमी हत्यारों का कंट्रोल आने वाला है इस एक खबर ने पूरे यॉरोप में आतंक पैला दिया है बेलारूस के पड़ोसी देशों को डर है कि उनके ऊपर कभी भी सीधा न्यूक्लियर हमला हो सकता है रूस के बागी गुट वैगनर ने अगर हमला किया तो इस हमले के लिए रूस को सीधा जिम्मेदार नहीं ठहराये जा सकता है इसी लिए बेलारूस के पड़ोसी देश काउंटर आटेक की तैयारी कर रहे है पॉलिंड ने भी बेलारूस को जवाब देने के लिए न्यूक्लियर हत्यारों की डिमांड की है मोरा विकी ने कहा है कि पॉलिंड में परमाडू हत्यार तैनात किये जाए अमेरिका को पॉलिंड में परमाडू बेस बनाना चाहिए बेलरूस में एटमी तैनाती से निपटने के लिए कारगर कादम उठाये जाए हालांकि पहले से ही ये अंदेशा है कि पॉलेंड की जमीन पर अमेरिका न्यूक्लियर बेस बना चुका है रूस बेलारूस की तर्च पर अमेरिका और पॉलेंड के बीच परमाडू हत्यार तैनाती का समझाता होता है तो यॉरप में न्यूकलियर खत्रा और ज्यादा बढ़ जाएगा आखिर पॉलेंड को रूस से इतनी घबराहत क्यूं हो रही है इसकी वज़े वो साटलाइट इमेज है जिसमें बड़ा खत्रा नजर आ रहा है क्या है उस साटलाइट इमेज में देखे इस खास रपोर्ट को अगर अमेरिका पॉलेंड में अपने न्यूकलियर हत्यार तैनात करता है तो यॉरप में इनकी गिंती डेड़ सो से ज्यादा हो जाएगी पॉलेंड में न्यूकलियर हत्यारों की डिमांड की है तो उसके पीछे वजा है बेलरूस और वागनर प्रमुक्ष प्रिगुजन का गठ जोग पिलारूस में जारी गत्विधियों की सेटलाइट इमेजिस जारी होने के बाद खदरे को भातते हुए ही पॉलेंड ने अमेरिका से न्यूकलियर बेस बन्कर दिखाई दे रहे हैं और उनके पास ही मिसाईल लांचर और सपोर्ट वहिकल के शेल्टर दिखाई दे रहे हैं अब इन ठिकानों पर रूस के न्यूकलियर हत्यार तैनात हो चुके हैं इनकी सुरक्षा बढ़ा ही जा रही और सैन्ये शम्ता के हिसाब से अपक्रेट किया जा रहा है पेलरूस में न्यूकलियर तैनाती का खत्रा तो है लेकिन उससे भी बड़ा खत्रा है पीमसी वैगनर कल तक जो वैगनर ग्रूप रूस का सबसे बड़ा दुश्मन माना जा रहा था जिसने रूस को ग्रही युद्ध में जोकते यासा संगीन अपरात किया अब वही वैगनर ग्रूप पुतिन के एन विनाचकों की सुरक्षा करेगा इतना ही नहीं आशंका तो ये भी यताई जा रही है कि आने वाले वक्त में यूकरेन पर न्यूकलियर अटैक भी वैगनर ग्रूप ही करेगा क्यूंकि बेलरूस में मौझूद रूस के एटमी वेपन्स की सुरक्षा वैगनर ग्रूप को सौपी गई बेलरूस के न्यूक सेंटर पर वैगनर लडाकों की तैनाती होगी वैगनर चीफ प्रिगोजिन के पास एटमी अड़ो का कंट्रोल होगा बेलरूस के प्रेजिडेंट अलेक्जेंडर लुकाशेंको 27 जून को ही ऐलान कर चुके हैं कि परमाडू ठिकानों की सिक्क्योरिटी वैगनर ग्रूप के पास होगी अब वैगनर ग्रूप के ठिकाने भी इस नए नूकलियर बेस के नजदीक बनाय जा रहे हैं ये तस्वीरें बेलरूस से आई हैं अमेरिकन इंटेलिजिन्स के मताबेक यहाँ वैगनर ग्रूप के फाइटर्स को तैनात किया जाएगा उसी पोविची में वैगनर ग्रूप का सैन्य बेस बनाय जा रहा है अस्थाई सैन्य बेस में 303 टेंट बनाय गए हैं टेंट की शम्ता 20 से 50 सैनिकों की है इस कैम्प में 15,000 वैगनर सैनिक रुखेंगे खास बात यह है कि इस कैम्प की दूरी न्यूक्लियर बेस से सर्फ 25 किलोमीटर है साधी वैगनर लड़ा के पेलारूस की सेना को जंग लड़ने की ट्रेनिंग भी देंग लुकाशेंकों ने खुद वैगनर की तारीफ करते हुए इसका एलान किया न्यूक्लियर बेस का रिमोट कंट्रोल एक तरह से वैगनर ग्रुप को मिलने वाला है दुनिया की सबसे खतरनाक प्राइविट आर्मी को दुनिया का सबसे विध्वनसा खतियार मिलना ही पूरे यॉरप के लिए महाविनाश का अलाम है पहलारूस के एस्यू 25 जेट को पिछले साल ही न्यूक्लियर हमले के लिए अफग्रेट किया जा चुका है इसकंदर मिसाइले तैनात हो चुकी इसी लिए पॉलेंड कह रहा है कि यॉरप में न्यूक्लियर विनाश का बवंडर कभी भी शुरू हो सकता है प्यारो रपोर्ट टीवी नाइन भारत वाक्ष